भूमि पूजन। राम मंदिर की Praan Pratishtha का आरंभ भूमि पूजन से हुआ था। इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम के दौरान श्रद्धालुओं ने भूमि की पूजा और अस्तित्व की सुरक्षा के लिए श्री राम का आशीर्वाद प्राप्त किया। भूमि पूजन के माध्यम से समर्थ श्री राम की कृपा और आशीर्वाद का संकेत मिला और मंदिर निर्माण का कार्य प्रारंभ हुआ। शिलान्यास। भूमि पूजन के पश्चात मंदिर के निर्माण के लिए शिलान्यास का समारंभ हुआ। श्री राम मंदिर की नींव स्थापित करते समय यह एक और महत्वपूर्ण धार्मिक रीति थी जिसमें शिला का पूजन और समर्पण किया गया। इससे मंदिर के निर्माण में भगवान के साकार प्रतीक के रूप में शिला को मान्यता मिली और उसे मंदिर के निर्माण में शामिल किया गया। Praan Pratishtha महोत्सव। राम मंदिर की Praan Pratishtha महोत्सव एक भव्य आयोजन होता है जिसमें भगवान श्री राम की मूर्ति को मंदिर में स्थापित किया जाता है। इस अद्वितीय समयानुसार आयोजित होने वाले Praan Pratishtha महोत्सव में भक्तों का उत्साह अद्वितीय होता है। महत्वपूर्ण कार्यक्रम। Praan Pratishtha के दिन विशेष पूजा अर्चना, यज्ञ, भजन कीर्तन और धार्मिक आयोजन होते हैं। इस दिन भगवान श्री राम की मूर्ति को विशेष धरोहरों के साथ मंदिर में स्थापित किया जाता है और पूजा के पश्चात प्रवचन और धार्मिक भजन कीर्तन कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। धार्मिक महत्व। Praan Pratishtha महोत्सव का आयोजन भक्तों को भगवान श्री राम के साथ एक विशेष रूप में जोड़ता है और उन्हें धार्मिकता और एकता के भावना से भर देता है। इसमें भाग लेने वाले श्रद्धालु अपने आत्मा को शुद्धि और आनंद के साथ महसूस करते हैं और उन्हें भगवान के साथ एक साकार योजना का अनुभव होता है। इस प्रकार राम मंदिर की Praan Pratishtha महोत्सव एक आध्यात्मिक और सांस्कृतिक उत्सव है जो भक्तों को एक साथ जोड़कर उन्हें धार्मिकता और समर्पण की भावना में ले जाता है।